सो गाइस, बीते कुछ सालों में ना जो kpop के फैंस थे वो दुनिया भर में बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए। स्पेशली अगर हम इंडिया की बात करते हैं ना, तो चाहे kpop बैंड में आप bts की बात कर लो, TXT की, ब्लैक पिंक, चाहे आप किसी भी kpop idol के फैंस की बात कर लो ना, वहाँ पे इंडिया फर्स्ट नंबर पे आता है। ओके, लेकिन क्या हो अगर आपको पता चले कि हमारे इंडिया से भी एक गर्ल एंड एक बॉय, यस आपने बिल्कुल सही सुना है, एक गर्ल एंड एक बॉय kpop idol है। क्यों है ना ये गर्व की बात? सो, अगर आपको नहीं पता है तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। सो गाइस, एक क्वेश्चन मैंने बहुत ही ज़्यादा देखा है इंस्टा पे कि दी प्लीज़ हमें ये बताओ ना कि हम kpop idol कैसे बने, दी प्लीज़ हमें ये बताओ ना क्या एज होनी चाहिए kpop idol की। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। अगर आप एक kpop idol बनना चाहते हो, फिर भी अगर नहीं बनना चाहते हो ना, एंड आप एक kpop फैन हो, चाहे आप bts के, ब्लैक पिंक, TXT या एक्सो, इनमें से किसी के भी फैन होना, तो आज की वीडियो आपके लिए ही है, because आपको ये जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि इनके जैसे ही हमारे इंडिया से भी एक गर्ल एंड एक बॉय है जो कि kpop idol है। ओके, सो ये वीडियो तो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो कर लीजिए, क्योंकि ना ये एक चैनल नहीं, ये एक फैमिली है एंड आप भी इस फैमिली में ज्वाइन हो जाइए। एंड वो जो घंटी का आइकन बना हुआ है ना, उस पर ना प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो अब अपलोड करते तो आपसे ना मिस ना हो बिल्कुल भी। ओके, आप हमें इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो गाइस, एक टाइम था जब kpop idol अपने इंडिया में आए थे एंड मुंबई में, है ना, and you know India Gate, oh man, like Delhi में भी आए थे kpop idol. एंड उन्होंने सबसे जा जाके पूछा था कि क्या आप kpop को जानते हो, तो कुछ लोग ही जानते थे kpop को एंड उस टाइम पे वो बस bts को ही जानते थे, एक आधे लोग ने जिन्होंने बोला यस हम जानते हैं, एंड इसके अलावा तो कोई kpop को जानता ही नहीं था। आज से पाँच साल पहले की बात है, आई थिंक पाँच साल भी नहीं हुआ है। आप मुझे कमेंट में बताना कि क्या आपको ये बात पता है। एंड इतना ही नहीं, वो ना सुहो थे एंड you know जब उन्होंने पूछे लोगों से कि क्या आप साउथ कोरिया को जानते हो, तो वहां पे भी काफी लोग कंफ्यूज थे कि साउथ कोरिया मतलब उनको पता ही नहीं था। एंड आज का टाइम है, लाइक लॉकडाउन के बाद कितनी चीजें चेंज हो गई है ना। आज के टाइम पे एक छोटे से बच्चे को भी kpop के बारे में पता है। स्पेशली आप अगर BTS, ब्लैक पिंक के बारे में पूछोगे तो बहुत ही ज्यादा अच्छे से पता है, है ना। एंड इतना ही नहीं, आप यूट्यूब पे भी देख सकते हो कितने चैनल्स बन गए है ना kpop को लेके। तो इससे हमें पता चलता है कि इंडिया में कितना ज्यादा क्रेज आ चुका है kpop का। वेल, मैं आपको बता दूं कि वो जो इंडियन गर्ल है ना, जिन्होंने हमारे इस इंडिया को बहुत ही ज्यादा प्राउड फील करवाया है, उनका नाम है priyanka। ओके, priyanka mazumdar।
एंड गाइस जो बॉय था ना उनका नाम है सिद्धांत। ओके, एंड इन लोगों ने ना फर्स्ट indian kpop ग्रुप बनाए एंड एक ग्रुप का नाम था जेड गर्ल्स एंड एक का नाम था Z boys. Okay, so wow. So guys K-pop world में ना प्रियंका का नाम बहुत ही ज्यादा फेमस है बिकॉज प्रियंका ही फर्स्ट ऐसी है जिन्होंने इंडिया, इंडिया में kpop को रिप्रेजेंट किया है ना। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि 2016 में जब दिल्ली में kpop वर्ल्ड फेस्टिवल हुआ था ना, तो वहां पे प्रियंका ने you know India को रिप्रेजेंट किए थे एंड इतना ही नहीं, उन्हें फर्स्ट रैंकिंग भी मिली थी चेन्नई राउंड में। एंड दिल्ली में जो फाइनल you know हुआ था कंपटीशन, वहां पे ना उन्हें फोर्थ पोजीशन मिला था। एंड गाइस मैं आपको बता दूं कि चैनगोन में जब फाइनल राउंड हुआ था ना साउथ कोरिया में ही 2016 में, वहां पे ना 15 कंट्रीज से लोगों ने पार्टिसिपेट किए थे। ओके, मीनवाइल जो सिद्धांत है ना, जो कि जेड बॉयज के ग्रुप जिन्होंने बनाया है, उन्होंने अपना स्टेज नेम ना सिड रखा हुआ है। एंड यस, वो एक you know यूट्यूबर है जो कि बॉलीवुड के सॉन्ग्स को कवर करते हैं। एंड गाइस इतना ही नहीं, सिड ने ना बहुत सारे लाइव इवेंट में भी परफॉर्म किए हैं। एंड गाइस मैं आपको बता दूं कि जो प्रियंका एंड सिड की वॉइस है ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। सबसे पहले तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि क्या आप लोगों ने इनके सॉन्ग को सुने हो? बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। यस, मैंने सुना है, that's why I am telling you. And second thing, wow, like कोई तो है जो कुछ यूनिक कर रहा है। Like first time Priyanka and Sid ने kpop को रिप्रेजेंट किया अपने इंडिया से, so it's very prouding moment. And guys it's okay, आपको भी चांस मिला है, आपको भी चांस मिलेगा, आप भी कुछ भी कर सकते हो। Believe in yourself and क्या पता नेक्स्ट kpop idol आप में से ही कोई हो। Okay, so best of luck for your future and thank you for watching this video. आप bts hindi वाले चैनल पे भी जाके देख सकते हो, वहाँ पे भी हम बहुत अच्छी वीडियोस बनाते हैं आप लोगों के लिए।